क्या आपको पता है कि Rahul Gandhi की संसद सदस्यता खत्म होने के पीछे सबसे बड़ा राजनीतिक षड्यंत्र क्या है? Rahul Gandhi की संसद सदस्यता चली गई है, ये तो आप सब जान ही गए होंगे। कल ही मानहानि के मामले में Rahul Gandhi को दो साल की सजा सुनाई गई थी और 24 घंटे के भीतर करंट की स्पीड से Rahul Gandhi की संसद सदस्यता खत्म कर दी गई है। इस वीडियो में हम खासकर इन पांच मुद्दों पर बात करेंगे, लेकिन उससे पहले आपको बता दें कि godimedia और पूरे की पूरी भारतीय जनता पार्टी ऐसा लग रहा है कि किसी भयंकर साजिश के तहत मानहानि के इस मामले को ओबीसी की तरफ लेकर जा रही है और godimedia के तमाम लपड़झंडीस चिल्लाने लगे हैं कि Rahul Gandhi ने ओबीसी का अपमान कर दिया, ओबीसी समाज को चोर बता दिया। तो सबसे पहले इसी मामले पर हम बात करेंगे कि क्या Rahul Gandhi ने सच में ओबीसी समाज का अपमान किया या फिर सब कुछ हमेशा की तरह झूठा प्रोपेगेंडा फैलाया जा रहा है। दूसरा सवाल, ये सब कुछ करने के पीछे आखिर मोदी सरकार के मन में वो डर क्या है जिसने मोदी सरकार को इतना सब कुछ करने पर मजबूर कर दिया है। तीसरा सवाल है कि क्या Rahul Gandhi की सदस्यता जाने से Congress को नुकसान होगा या फिर भारतीय जनता पार्टी ने खुद के पांव में कुल्हाड़ी मार ली है। चौथा सवाल यह है कि क्या देश के सभी विपक्षी दलों के नेताओं के भीतर दहशत पैदा करने के लिए ऐसा सब कुछ किया जा रहा है कि देखो यदि Rahul Gandhi के साथ ही अब सब कुछ हो सकता है तो तुम किस खेत की मूली हो। और अंतिम सवाल, क्या सदस्यता चले जाने से Rahul Gandhi डर जाएंगे और मोदी सरकार जो चाहती है वो करने लगेंगे, यानी मोदी सरकार जो चाहती है कि Rahul Gandhi न करें, Rahul Gandhi उस बात के लिए तैयार हो जाएंगे। इस पर खुद Rahul Gandhi का जवाब भी दिखाएंगे। तो इन सभी मुद्दों पर विस्तार से बातचीत करेंगे, आपको godimedia के लपड़झंडिसों की नई सुपारी भी दिखाएंगे। इसके साथ ही यह भी बताएंगे कि विपक्षी दलों का Rahul Gandhi की सांसद सदस्यता रद्द होने पर क्या कहना है। हमें पहली बार देख रहे हैं तो फेसबुक पर हमारे पेज को फॉलो और लाइक कर लीजिए। फेसबुक पर हमने ये वाला एक नया पेज बनाया है, कुछ दिन बाद आपको सारी वीडियोज वहीं देखने के लिए मिलेंगी, इसीलिए उसे अभी से फॉलो और लाइक कर लीजिए। यूट्यूब पर सब्सक्राइब करके घंटा जरूर दबाइएगा। देश को godimedia के जहरीले प्रकोप से बचाने और आम आदमी की आवाज को बुलंद करने के लिए यदि आप हमारा सहयोग कर सकते हैं तो इस क्यूआर कोड या फिर मोबाइल नंबर का प्रयोग करके हमारी आर्थिक सहायता करने का प्रयास करें। बहुत बहुत धन्यवाद। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि Rahul Gandhi ने कहा क्या था। साल 2019 के लोकसभा चुनाव के दौरान कर्नाटक में Rahul Gandhi ने अपने भाषण के दौरान मोदी सरकार पर भ्रष्टाचार का आरोप लगाते हुए क्या-क्या कहा था, एक बार आप भी सुन लीजिए। ध्यान दीजिएगा, अंत में Rahul Gandhi ने साफ-साफ कहा है कि इन सब चोरों का नाम सुनिए।
नीरव मोदी, मेहुल चौकसी, विजय माल्या, ललित मोदी, अनिल अंबानी, नरेंद्र मोदी, चोरों का ग्रुप है, चोरों की टीम है। आपके जेब में से पैसा लेते हैं, किसानों से पैसा छीनते हैं, छोटे दुकानदारों से पैसा छीनते हैं और उन्हीं पंद्रह लोगों को देते हैं। आपसे कहते हैं काले धन के खिलाफ लड़ाई, आपको धूप में बैंक की लाइन के सामने खड़ा करते हैं, आपके जेब में से पैसा निकाल के बैंक में डालते हैं और फिर आपको पता लगता है कि आप ही का पैसा नीरव मोदी उठा के भाग गया। पैंतीस हजार करोड़ रुपए आपके जेब से निकालकर उसकी जेब में। मेहुल चौकसी, ललित मोदी। अच्छा, एक छोटा सा सवाल, इन सबके नाम, इन सब चोरों के नाम मोदी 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 कैसे हैं?
सुन लिया आपने, मोदी सरनेम रखने वाले कई लोगों का नाम लेते हुए Rahul Gandhi ने कहा था कि ये सब चोर हैं।
अब इस बात में तो कोई संदेह नहीं है कि नीरव मोदी, ललित मोदी चोर नहीं है। इसके बाद Rahul Gandhi ने कहा कि इन सब चोरों के नाम में मोदी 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 कैसे है। अब सवाल यह है कि जो लोग देश के बैंक का पैसा, देश की जनता का पैसा लूट कर भाग गए, उन्हें चोर नहीं कहा जा सकता क्या? लेकिन एक बात और गौर करने वाली है, जैसे ही Rahul Gandhi की संसद सदस्यता खत्म हुई है, जो भारतीय जनता पार्टी की अंदरूनी साजिश थी, जो असल साजिश थी, जो असली षड्यंत्र था, वो सामने आ गया है। और वो षड्यंत्र था ओबीसी। जी हां, पूरी की पूरी भारतीय जनता पार्टी और godimedia अब उस रास्ते पर चल पड़ा है। अब कहीं भी इस बात की चर्चा नहीं हो रही है कि Rahul Gandhi ने कहा क्या था। पूरा का पूरा godimedia और उसके लपड़झंडिस ये बताने में लग गए हैं कि Rahul Gandhi ने ओबीसी समाज का को अपमानित कर दिया है और अब चुनाव में Rahul Gandhi को बहुत बड़ा नुकसान होने वाला है, क्योंकि ओबीसी समाज Rahul Gandhi को वोट नहीं देगा, कोई नहीं वोट देगा। अब godimedia के इस लपड़झंडिस का ट्वीट जरा ध्यान से देखिए, लोकतंत्र खत्म नहीं बल्कि Rahul Gandhi की सदस्यता खत्म। इसके बाद ये लपड़झंडिस लगातार अलग अलग चुनावी राज्यों में ओबीसी के परसेंटेज को बता रहा है और लिखा है कि ओबीसी के एक हिस्से के अपमान पर दोषी पाए जाने के बाद Rahul Gandhi की सदस्यता गई, लेकिन Congress कह रही है कि वो सच बोलते रहेंगे। एक बात मैं आपको अभी से बता देता हूं, भोजपुरी में खूंटे गठिया लीजिए और अपने फोन के रिमाइंडर में सेव कर लीजिए। आने वाले जितने भी विधानसभा के चुनाव होंगे, यहां तक कि लोकसभा के चुनाव तक भी हो सकता है कि भारतीय जनता पार्टी के तमाम नेता और godimedia दोहराएंगे कि Rahul Gandhi ने ओबीसी समाज का अपमान किया। कहां तो बात निकली थी चोरों की, Rahul Gandhi मोदी उपनाम वाले जिन चोरों की बात कर रहे थे वो सब फ्रॉड हैं, देश का पैसा लेकर भागे हुए हैं, लेकिन godimedia अब उन्हें ओबीसी समाज का हिस्सा बताने में लगा है। क्या किसी चोर को चोर कहने से पहले उसका समाज देखना पड़ेगा? इस हिसाब से यदि नीरव मोदी और ललित मोदी को चोर कहने से ओबीसी समाज का अपमान होता है, तब तो ओबीसी समाज हिंदुओं में आता है, पूरे हिंदुओं का अपमान हो गया। हिंदू भारत में है, पूरे भारत का अपमान हो गया। और मैं तो भूल गया, हिंदू भारत से बाहर भी हैं, तब तो पूरी दुनिया का अपमान हो गया। तो जल्दी से भैया दस मीटर की रस्सी खरीद के लाओ और लटका दो Rahul Gandhi को। godimedia के लपड़झंडिसों के हिसाब से अब तो भारत में Rahul Gandhi को और Congress को कोई वोट ही नहीं मिलेगा, कोई वोट नहीं देगा उनको, उन्होंने ओबीसी का अपमान कर दिया। कुछ दिन पहले ही आपने देखा था कि हिंडनबर्ग रिपोर्ट आने के बाद जब अदानी ग्रुप की पोल खुली और तथाकथित भयंकर फ्रॉड के आरोप लगे, तब अदानी ग्रुप ने कहा था कि यह भारत पर हमला है। बहुत बढ़िया जुगाड़ खोज लिया है इन लोगों ने। बिहार में लालू यादव के परिवार पर हमला हुआ, लगातार छापेमारी हो रही है। क्या आपने एक बार भी उनसे सुना कि उनके परिवार का कोई व्यक्ति ये कह रहा हो कि ओबीसी समाज पर हमला हो गया है, यादवों पर हमला हो गया है? क्या आपने खुद Rahul Gandhi की जबान से कभी यह बात सुनी है कि उनके पर, उनके ऊपर हमला हो रहा है तो ब्राह्मणों पर हमला हो गया, हिंदुओं पर हमला हो गया? क्या अखिलेश यादव को टोटी चोर बुलाए जाने पर उन्होंने कभी कहा कि ओबीसी समाज पर हमला हो रहा है? लेकिन यह सब कुछ पूरी प्लानिंग की तरह नजर आ रहा है। जैसा कि आप सब जानते हैं, हाल ही में भारत में कई बड़े राज्यों में विधानसभा के चुनाव होने वाले हैं। सबसे पहले कर्नाटक में चुनाव है। कई सर्वेज में ऐसा पता चला है कि भारतीय जनता पार्टी की हालत बद से बदतर है, बेहद खराब है। भ्रष्टाचार का बड़ा मुद्दा कर्नाटक में बीजेपी के सर पर मढ़ा हुआ है। पूरे कर्नाटक में पेसीएम पेसीएम और चालीस परसेंट कमीशन वाली सरकार फेमस है। ऐसे में बीजेपी को अब ओबीसी कार्ड खेलने के लिए एक बहाना मिल गया है या फिर बहाना लाया गया है। मगर सवाल यह है कि क्या ओबीसी के लोग अपने आप को चोरों से जोड़ना चाहेंगे? क्योंकि नीरव मोदी और ललित मोदी ने जो किया है वो काम चोरों का है, डकैतों का है। उनके कर्मों के लिए कोई और नाम नहीं दिया जा सकता। और Rahul Gandhi ने तो अपने व्याख्यान में किस तरह से बाकायदा बोला भी है कि इन सब चोरों का, तो बातों को सुनकर कहीं से भी ऐसा महसूस नहीं होता कि Rahul Gandhi ने किसी समुदाय का अपमान करने की कोशिश की होगी। लेकिन चूंकि कोर्ट ने फैसला दिया है तो सम्मान करना है। लेकिन कोर्ट के फैसले से एक और बात याद आती है। सुप्रीम कोर्ट ने जब राम मंदिर बनाने का फैसला दिया था तब बीजेपी के तमाम लोग लगातार अब तक यही बात कहते हैं कि pmmodi ने मंदिर बनवा दिया, बीजेपी ने मंदिर बनवा दिया। यानी कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर सीधा सीधा बीजेपी का प्रभाव दिखाने की और pmmodi का प्रभाव दिखाने की कोशिश खुद बीजेपी के लोग करते हैं। तो सवाल यह है कि यदि सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर बीजेपी और pmmodi का प्रभाव हो सकता है तो क्या गुजरात के एक मजिस्ट्रेट के फैसले पर प्रभाव नहीं हो सकता? एक और बात समझने वाली है, भारत के इतिहास में अब तक जितने भी सांसदों को अयोग्य घोषित किया गया, किसी भी सांसद को मानहानि के इस तरह के आरोप में, इस तरह के मामले में अयोग्य घोषित नहीं किया गया है। किसी पर रेप, किसी पर हत्या, बलात्कार, लूट, भ्रष्टाचार और तमाम तरह के गंभीर अपराधों के आरोप थे, जिसकी वजह से उन्हें सजा मिली और उनकी सांसदी चली गई, उन्हें अयोग्य घोषित किया गया। मगर यह एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मामला हुआ है। खुद लोकसभा से जो पत्र निकल कर आया है उसमें भी लिखा हुआ है कि एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मामला है। एक बात और समझने वाली है, आप देख रहे होंगे कि जब से हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आई, अडानी का मामला प्रकाश में आया, तब से लगातार Rahul Gandhi अदानी और मोदी को लेकर सवाल कर रहे थे। सदन में भी जब उन्हें बोलने का मौका मिला तो उन्होंने सीधे सीधे मोदी और अदानी पर सवाल किए। हालांकि उनकी बातों को सदन की कार्यवाही से निकाल दिया गया, लेकिन पब्लिक डोमेन में वो बातें घर घर पहुंच गईं। इसके बाद कभी सदन का माइक ऑफ हो जाता है तो कभी म्यूट हो जाता है, कभी सत्ता पक्ष के सांसद ही बवाल करते हैं। भारतीय लोकतंत्र के इतिहास में शायद पहली बार ऐसा हुआ जब सत्ताधारी दल के सांसद ही सदन को चलने नहीं दे रहे हैं। इसी बीच Congress के नेता लगातार कहते हैं कि Rahul Gandhi को यह ऑफर दिया जा रहा है कि आप मोदी के साथ अदानी का नाम जोड़ना बंद कर दीजिए, बाकी आपको जो करना है करिए। Congress के लोगों ने यहां तक कहा कि बाकायदा उनके पास संदेश भेजे जा रहे हैं कि Rahul Gandhi अदानी पर सवाल उठाएं, भ्रष्टाचार पर सवाल उठाएं, जैसी राजनीति करनी है करें, लेकिन मोदी का नाम अडानी के साथ न जोड़ें। लेकिन Rahul Gandhi है कि मानने को तैयार ही नहीं है। और Rahul Gandhi ने यह बात कही भी है कि मोदी और अदानी को अलग करके नहीं देखा जा सकता, दोनों एक ही सिक्के के पहलू हैं। आज भी संसद सदस्यता समाप्त होने के बाद भी Rahul Gandhi ने ट्वीट किया कि मैं भारत की आवाज के लिए लड़ रहा हूं, मैं हर कीमत चुकाने को तैयार हूं। यानी कि संसद सदस्यता जाने के बाद भी Rahul Gandhi झुकने को तैयार नहीं है। अब सवाल यह है कि पिछले इतने महीनों से पूरा का पूरा विपक्ष जेपीसी बनाकर अदानी कांड के मामले की जांच करवाना चाहता है, उस पर अब तो कोई कार्रवाई क्यों नहीं हुई? क्या यह सब कुछ देखकर भारत की जनता के मन में यह सवाल नहीं उठ रहे होंगे कि आखिर इस अदानी में ऐसा क्या है? क्या अदानी कांड में इतना बड़ा बड़ा राज छुपा हुआ है, इतने बड़े बड़े लोगों का नाम है कि उसकी जांच कराने में सरकार इतना डर रही है? आए दिन Rahul Gandhi को एन के एन प्रकार अनेक तरीकों से परेशान करने की और उन्हें हतोत्साहित करने की कोशिश हो रही है। कभी उनके घर पर पुलिस को भेज देना, कभी किसी बयान को लेकर नोटिस भेज देना, यह सब कुछ दर्शाता है कि मोदी सरकार अदानी कांड को लेकर कितनी डरी हुई है और डर कितने भीतर तक समाया हुआ है। वहीं अब चर्चा इस बात को लेकर भी है कि क्या Rahul Gandhi के साथ ये सब कुछ करके ये दर्शाने की कोशिश हो रही है कि बाकी, बाकी विपक्ष के नेता सावधान हो जाएं, क्योंकि यदि Rahul Gandhi को, जो भारत की सबसे बड़ी विपक्षी पार्टी के सबसे बड़े नेता हैं, उनके साथ इतना कुछ हो सकता है तो भैया तुम लोग किस खेत की मूली हो, निपटा दिए जाओगे। अब सवाल यह है कि क्या सच में सारे विपक्षी दल और Congress को यूं ही निपटा दिया जाएगा? और क्या भारत की जनता ये सब कुछ चुपचाप बैठकर देखती रहेगी, खामोश बनी रहेगी? यदि आप इतिहास के पन्नों को उठाकर देखेंगे तो पता चलेगा कि कभी भी ऐसा नहीं हुआ। इंदिरा गांधी ने जब इमरजेंसी लगाई, तमाम सारे नेताओं को जेल में ठूस दिया गया। इसके बाद जब चुनाव हुए तो Congress को उम्मीद थी कि इंदिरा गांधी बहुत अच्छे मतों से जीतेंगी, बहुत अच्छा प्रदर्शन करेंगी, लेकिन वो चुनाव हार गई। इस तरह के और भी तमाम उदाहरण आपको मिल सकते हैं। अब सवाल ये उठता है कि क्या बीजेपी ने खुद के पांव में कुल्हाड़ी मार ली है? इस मामले को जिस तरह से ओबीसी के अपमान से जोड़ने की कोशिश भारतीय जनता पार्टी और godimedia कर रहा है, कहीं ऐसा तो नहीं कि यह पूरा मामला उल्टा पड़ जाएगा? क्या मोदी सरनेम रखने वाले लोग खुद को इन चोरों का समर्थक मान सकते हैं? और जो चोर भारत की जनता का, खुद उन लोगों का भी पैसा लेकर देश छोड़कर फरार हो गए, निश्चित ही देश के बैंकों में जो पैसा है वो पूरे देश की जनता का पैसा है। मोदी सरनेम रखने वालों का भी पैसा उन बैंकों में होगा जो पैसा नीरव मोदी और ललित मोदी लेकर भाग गए। वहीं इस मामले पर आरजेडी के सांसद मनोज झा ने कहा है कि Rahul Gandhi ने कैम्ब्रिज में लोकतंत्र के बारे में जो बोला था, आज वो सच हो गया। मोदी सरकार ने वो सब कुछ करके दिखा दिया है। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि मेरे हिसाब से संसदीय लोकतंत्र के इतिहास में इससे बड़ा काला धब्बा और कुछ नहीं हो सकता। जो हुआ है वो शर्मनाक है, दुर्भाग्यपूर्ण है और आधारहीन तथ्यों और तर्कों पर यह सब कुछ किया गया है। मनोज झा ने कहा कि अब सभी दलों को यह तय करना होगा कि लड़ाई किस तरीके से लड़नी है और मिलकर इस तानाशाही मनोवृत्ति को गिराना होगा, वरना हिंदुस्तान की आजादी के 75 वर्ष में लोकतंत्र का जो नुकसान हो रहा है उसकी भरपाई कतई संभव नहीं होगी। यह सिर्फ Rahul Gandhi की संसद सदस्यता नहीं गई, बल्कि लोकतंत्र आज मृत घोषित हो गया। लोकतंत्र की मृत्यु की आधिकारिक घोषणा आज कर दी गई है। आज देश में लगभग सभी प्रमुख विपक्षी दलों ने Rahul Gandhi के पक्ष में अपनी बात रखी और मोदी सरकार पर लोकतंत्र को कमजोर करने का आरोप लगाया। अब देखना यह है कि आने वाले वक्त में Congress इस मामले को किस तरह से जनता के बीच लेकर जाती है। हालांकि Congress ने ऐलान कर दिया है कि संभवतः सोमवार से पूरे देश में उनकी पार्टी प्रदर्शन करेगी। फेसबुक पर हमारे नए पेज को फॉलो कर लीजिए, लाइक कर लीजिएगा। हमारी वीडियोज अच्छे लगे तो ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाएं। हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।